आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आपका प्रश्न है ऊष्मा तथा कार्य अवस्था फलन है। तो चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं। दोस्तों ऊष्मा तथा कार्य जो है ये अवस्था फलन नहीं है। ये दोस्तों उस पथ पे निर्भर करते हैं जिसकी सहायता से हम किसी भी किसी भी निकाय को भिन्न अवस्थाओं में ले जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे इसको मैं लिख रहा हूँ ऊष्मा क्यू, ऊष्मा क्यू तथा कार्य डब्लू अवस्था फलन नहीं है, अवस्था फलन, अवस्था फलन नहीं है। ठीक है, नहीं है। ये दोनों, यह दोनों पथ के फलन हैं, पथ के फलन हैं, पथ के फलन हैं। ठीक है, अब इसको एक उदाहरण से तो समझ लेते हैं दोस्तों। जैसे ये क्या है, कोई ऊष्मागतिकी यहाँ पे प्रक्रम मैं बना रहा हूँ। अवस्था ए है, अवस्था बी है, सी है और डी है। ये दोस्तों अवस्था डी। तो ए से बी पे लेके जा रहे हैं हम निकाय को और बी से सी पर लेके आ रहे हैं। ठीक है, हमें अवस्था सी में लेके जाना है निकाय को, तो इसके लिए दो पथ हैं दोस्तों, एक तो ए से बी, बी से सी, और दूसरा पथ यह है ए से डी जाएँ और फिर डी से सी जाएँ। तो दोस्तों जब हम निकाय को ए से बी लेकर जाएँगे तब कार्य डब्लू तथा ऊष्मा क्यू इन दोनों के मान बदलेंगे, और फिर बी से सी लेकर जाएँगे तब दोस्तों इनके मान बदलेंगे। क्यों बदले? क्योंकि यहाँ पे दोस्तों जब हमने ए से बी में लेके गए तो क्या हुआ दोस्तों, ये इस पाथ के अनुदेश लेकर जा रहे हैं तो इस पाथ पे निर्भर करेंगे क्यू और डब्लू के मान। ये जो पाथ है इस पर निर्भर करेंगे कि ये पाथ किस प्रकार से बदल रहा है। इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पे इस पाथ पे निर्भर करेंगे। अगर यहीं दोस्तों अगर मैं इसको इस पाथ से लेके जाऊं ए से डी और फिर डी से सी, तब दोस्तों जो जो कार्य और ऊष्मा के मान में बदलाव होगा वो जो पहले हमने पाथ जो पहले हमने पाथ को फॉलो कर पाथ को सहायता से सी तक लेके आए थे निकाय को, उसमें जो भी परिवर्तन हुआ था उससे भिन्न होगा। कहने का मतलब ये है, कहने का मतलब ये है दोस्तों, जैसे हम जो पथ ए से बी और बी से सी की सहायता से जब निकाय को अवस्था ए से अवस्था सी तक लेके जा रहे हैं, तब दोस्तों मैं मान लेता हूँ कार्य और ऊष्मा के मान Q1 और W1 है। अब अगर दोस्तों हमने क्या करा, पथ को बदल दिया, अर्थात A से D और D से C लेकर जा रहे हैं, तब इनके मान Q2 और W2 हैं। तब तब दोस्तों ये जो है Q1 और Q2 ये कभी भी आपस में बराबर नहीं होंगे और W1 तथा W2 ये भी दोस्तों आपस में बराबर नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि ये दोनों ही क्या है, ऊष्मा और कार्य दोनों अवस्था फलन नहीं है। अवस्था फलन होते तब दोस्तों दोनों के मान बराबर होते, क्योंकि हम किसी भी पथ से लेके जाएँ, पहुँच तो हम एक ही अवस्था में रहे हैं, बिंदु सी पर पहुँच रहे हैं, पहुँचा रहे हैं निकाय को, ठीक है। तब दोस्तों इसका मतलब था कि अंतिम अवस्था समान है, तो इसका मतलब Q और W के मान Q1 बराबर Q2 होता, W1 बराबर W2 होता, परंतु ऐसा नहीं होगा क्योंकि ये क्या है, पथ पे निर्भर करते हैं, अवस्था पे नहीं। इस वजह से दोस्तों चूंकि दोनों पथ अलग-अलग हैं, ठीक है, पथ अलग-अलग होने की वजह से इनके मान भी भिन्न-भिन्न होंगे। तो यही हमारे प्रश्न का उत्तर है कि ऊष्मा तथा कार्य दोनों अवस्था फलन नहीं है, अतः दिया गया कथन गलत है। अतः दिया गया कथन गलत है। दिया गया कथन गलत है। दिया गया कथन गलत है। यही क्या है दोस्तों हमारे प्रश्न का उत्तर है। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।